शारदा, मेरे लिए जरा एक और पराठा लाना। आज बहुत दिनों बाद पराठे खाकर मजा ही आ गया।
अभी लाई जी, ये लीजिए।
इस बार खेत में अनानास की फसल बहुत ही अच्छी हुई है। इस बार अनानास बेचकर जो पैसे आएँगे उनसे मैं सेठ जी का कर्जा भी उतार दूँगा। तुम मेरे साथ खेत में चलकर अनानास की कटाई करवा दो।
दोनों पति पत्नी अनानास की कटाई करने खेत की ओर निकल पड़ते हैं। पूरा दिन खेत में काम करके वो दोनों अनानास की कटाई करके सारे अनानास को अपने गोदाम में रख देते हैं। अगले दिन मोहन सारा अनानास लेकर बाजार में जाता है तो ऐसा ताज़ी अनानास देखकर ग्राहक उसके पास अनानास खरीदने आने लगते हैं।
भैया, ये अनानास तो दिखने में बिल्कुल ताजी लग रही है। यहाँ पर तो मैंने पहली बार इतने ताजे अनानास देखे हैं। जरा मुझे भी एक टुकड़ा खिलाना तो, कहीं ये बस देखने में ही अच्छे हो और इनका स्वाद भी बाकी फल वालों के अनानास की तरह ही भद्दा हो। नहीं नहीं भैया, मेरे अनानास दिखने में जितने ताजी हैं उतना ही इनका स्वाद भी अच्छा है। मैं अभी आपको अनानास काटकर चखवाता हूँ।
अनानास का एक टुकड़ा काट कर उस आदमी को देता है। उस आदमी को वो अनानास बहुत ही स्वादिष्ट लगता है।
हम्म, ये अनानास तो बहुत ही स्वादिष्ट है। इतना स्वादिष्ट और रसीला अनानास तो मैंने कभी अपने बचपन में ही खाया होगा। भैया, तुम मुझे दो अनानास दे दो।
मोहन के खेत के अनानास इतने ताज़े और स्वादिष्ट होते हैं कि शाम तक उसकी दुकान के सारे अनानास बिक जाते हैं। उसकी अच्छी खासी कमाई होती है। उन पैसों को वो अपनी जेब में रखकर अपने घर की ओर निकल जाता है। तभी उसे एक चोर अपनी जेब में पैसे रखते हुए देख लेता है और वो चोर मोहन का पीछा करते हुए उसके पीछे चलने लगता है। कुछ देर बाद मोहन एक सुनसान गली में पहुंचता है। तभी वो चोर अचानक अपने हाथ में एक चाकू लिए उसके सामने आ जाता है।
चल रे शाणे, पैसे निकाल, नहीं तो यहीं तुझे रफा दफा कर दूँगा। प, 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 पैसे? कौन से पैसे? मेरे पास कोई पैसे वैसे नहीं है। अच्छा बच्चू, हमारे सामने होशियारी करता है। मुझे पता है तेरे कुर्ते की जेब में पैसे हैं। चुपचाप पैसे निकाल, वरना तू जानता है मैं तेरा क्या हाल करूँगा। देखो भाई, मुझे जाने दो। मेरे बीवी बच्चे घर पर मेरा इंतजार कर रहे हैं। ये पैसे मेरे लिए बहुत जरूरी हैं। अबे चुपचाप पैसे दे रहा है या नहीं? देख रहा है ना ये रामपुरी।
वो चोर उस छुरे को मोहन की गर्दन पर लगा देता है। चोर से अपनी जान बचाने के लिए मोहन को उसे सारे पैसे देने पड़ते हैं। पैसे मिलते ही चोर मोहन को धक्का देकर वहां से भाग जाता है। मोहन जल्दी से उठकर अपने घर की तरफ भागता है। वो हाफते हुए अपने घर पहुंचता है। उसे इस तरह हाफते हुए देखकर शारदा बुरी तरह डर जाती है। क्या हुआ जी, आप इस तरह हाफ क्यों रहे हैं? सब कुछ ठीक तो है ना? आप बैठ जाइए, मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ।
शारदा मोहन के लिए पानी लेकर आती है। मोहन अपने हाफते हाथों से पानी पीता है और शारदा को सारी बात बताता है। चोर का नाम सुनते ही शारदा बुरी तरह डर जाती है। हे भगवान, कहीं उस चोर ने आपको कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया? आप ठीक तो हो ना?
हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ शारदा, मुझे कुछ नहीं हुआ।
भगवान का लाख लाख शुक्र है जो आपको कुछ नहीं हुआ। सत्यानाश हो उस चोर का।
उस चोर का तो जो होना होगा वो होगा, लेकिन अब तुम ये सोचो कि हमारा क्या होगा।
क्या मतलब?
अरे वो चोर हमारे सारे पैसे लेकर भाग गया। मैंने तो सोचा था कि अनानास बेचकर जो पैसे आएँगे उनसे सेठ जी का कर्ज उतार दूँगा, लेकिन अब तो उनका कर्ज चुकाने के लिए मेरी जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। अगर इस बार भी मैंने सेठ जी का कर्ज नहीं चुकाया तो वो हमारे खेत पर कब्जा कर लेंगे।
अजी, ये आप क्या कह रहे हैं? अगर सेठ जी ने हमसे हमारा खेत ले लिया तो हम खेती कहाँ पर करेंगे? ऐसे तो हमारी रोजी रोटी ही हमसे छीन जाएगी। आप एक बार सेठ जी से बात करके देखना, क्या पता वो हमें पैसे चुकाने के लिए थोड़ी और मोहलत दे दे।
एक बार कल जाकर सेठ जी से बात करूँगा, अगर वो मान गए तो उनका बहुत बड़ा उपकार होगा, नहीं तो हमारे बुरे दिन शुरू हो जाएँगे।
अगले दिन मोहन सेठ जी के पास जाता है और उन्हें सारी बात बताता है।
मुझे लग ही रहा था तू इस बार भी मेरे पास कोई नई कहानी लेकर आएगा। तुझे शर्म नहीं आती इस तरह झूठ बोलते हुए? नहीं सेठ जी, मैं झूठ नहीं बोल रहा। अगर उस चोर ने मेरे पैसे नहीं चुराए होते तो मैं आज ही आपके सारे पैसे चुका देता। देख मोहन, मैंने तेरी ये बातें बहुत सुन ली। मैंने पहले ही तुझे तीन महीने की ज़्यादा मोहलत दी थी, लेकिन तूने इतने महीनों में भी मेरे पैसे नहीं चुकाए। अब मैं तुझे एक और दिन की भी फालतू मोहलत नहीं दे सकता। या तो तू मुझे शाम तक मेरे पैसे लाकर दे दे, या आज से तेरा खेत मेरे नाम पर कर दे। लेकिन सेठ जी। लेकिन वेकिन कुछ नहीं।
मोहन सेठ जी को समझाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन सेठ जी उसकी कोई बात नहीं सुनते और उसके खेत को जब्त कर लेते हैं। अब मोहन के पास कमाई का कोई साधन नहीं रहता, जिस वजह से उसके घर में पैसों की तंगी होने लगती है। सुनिए जी, मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, घर में राशन खत्म होने वाला है। बस आज और कल के लिए ही घर में आटा और चावल है।
मैं तुम्हें कहाँ से पैसे दूँ शारदा? मेरी जेब में तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। जब से सेठ जी ने मेरा खेत जब्त किया है तब से काम ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन कहीं भी काम ही नहीं मिल रहा। समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ।
अगर आप बुरा ना माने तो मैं लोगों के घर में साफ सफाई का काम करना शुरू कर देती हूँ। जब तक आपको काम नहीं मिल जाता तब तक कुछ ना कुछ करके घर का खर्चा तो चलाना ही पड़ेगा ना।
ये कैसे दिन आ गए हमारे। शर्म आ रही है मुझे खुद पर, जो मेरे रहते हुए तुम पर लोगों के घरों के काम करने की नौबत आन पड़ी है। तुमसे शादी करते वक्त मैंने वचन दिया था कि तुम पर कभी कोई तकलीफ़ नहीं आने दूँगा, लेकिन आज देखो तुम्हें मेरी वजह से क्या क्या झेलना पड़ रहा है।
अगर शादी के समय आपने मुझे वचन दिए थे तो मैंने भी तो ये वचन दिया था ना कि आपकी ज़िंदगी के हर सुख दुख में मैं आपका साथ दूँगी। जब मैं आपके सुख में आपके साथ थी तो अब आपके दुख के दिनों में भी मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं आपका साथ दूँ। घर की आर्थिक परिस्थिति की वजह से शारदा लोगों के घरों में काम करना शुरू कर देती है और थोड़े बहुत पैसे में ही जैसे तैसे अपने घर का खर्चा चलाने लगती है। कुछ दिनों बाद मोहन को भी एक जमींदार के यहाँ माली का काम मिल जाता है, लेकिन उसकी तनख्वाह इतनी नहीं होती कि वो अकेला ही घर का खर्चा संभाल सके। इसलिए उसे नौकरी मिलने के बाद भी शारदा को लोगों के घरों में काम करना पड़ता है। तभी एक दिन शारदा की बेटी स्वीटी उससे कहती है, मम्मी मम्मी, आज मेरे स्कूल की छुट्टी है, पिताजी भी काम पर गए हैं, मेरा अकेले घर में रहने का मन नहीं कर रहा, तुम मुझे भी अपने साथ ले चलो ना। ठीक है बेटा, तुम भी मेरे साथ चलो। शारदा अपनी बेटी को अपने साथ काम पर ले जाती है। स्वीटी चुपचाप वहाँ बैठकर अपनी माँ को काम करते हुए देखती रहती है। वहाँ पर बैठे बैठे उसे जोरों से भूख लग जाती है। तभी उसकी नज़र मेज पर रखे काजू बादाम पर पड़ती है। छोटी सी स्वीटी सीधे स्वभाव से मेज पर रखे काजू बादाम को खाने लगती है। तभी घर की मालकिन की नज़र उस पर पड़ती है और वो स्वीटी के हाथ से काजू बादाम छीन लेती है। तेरी हिम्मत कैसे हुई यहाँ से ये काजू बादाम उठाकर खाने की? किससे पूछकर तूने ये काजू बादाम खाए, बोल। मालकिन के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर शारदा दौड़ती हुई वहाँ पर आती है तो देखती है कि मालकिन उसकी छोटी सी बेटी को बहुत बुरी तरह से डांट रही है। क्या बात है मालकिन, आप स्वीटी को इस तरह क्यों डांट रही हैं? क्या इसने कोई शरारत की है? शरारत नहीं, चोरी की है, चोरी। चोरी? ये आप क्या कह रही है मालकिन? मेरी बेटी को मैंने ऐसे संस्कार नहीं दिए कि वो किसी के घर में जाकर चोरी करे। आपको जरूर कोई गलतफहमी हुई होगी। और आखिर किस चीज की चोरी की है मेरी बेटी ने? तेरी बेटी यहाँ पर बैठकर मुझसे बिना पूछे आराम से ये काजू बादाम खा रही थी, जैसे तो ये काजू बादाम यहाँ इसके बाप ने लाकर रखे हो। बस बहुत हो गया मालकिन, मैं समझती हूँ कि किसी की चीज को उससे बिना पूछे लेना गलत बात है, लेकिन आपको इस तरह हमारी बेइज्जती करने का कोई हक नहीं है। ये लीजिए अपने काजू बादाम के पैसे, आज के बाद मैं आपके यहाँ काम करने नहीं आऊंगी।
हाँ तो जा ना, तुझ जैसी काम वाली बहुत फिरती है। मालकिन की बातों से शारदा के दिल को बहुत ठेस पहुंचती है। घर जाकर वो सारी बात मोहन को बताती है। मोहन को ये सब जानकर बड़ा ही दुख होता है। वो बड़ा ही परेशान होकर अपने पुराने खेत की तरफ जाता है और वहां पर जाकर बैठ जाता है। वो खेत के मंडेर पर बैठकर अपनी परेशानियां कह ही रहा होता है कि तभी उसे वहां पर एक आवाज सुनाई देती है।
मोहन, मैं कितने दिनों से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। मैं कब से तुम्हारी मदद करना चाहता था, लेकिन तुम मेरे पास ही नहीं आ रहे थे। कौन है यहाँ? कौन मुझसे बात कर रहा है? मैं हूं मोहन, जादुई अनानास। इधर देखो।
उसकी बात सुनकर मोहन जैसे ही उधर देखता है तो उसके सामने एक अनानास खड़ा होता है, जिसके दो छोटे-छोटे हाथ पैर और दो प्यारी प्यारी आंखें भी होती है।
ये सब क्या हो रहा है? एक अनानास के हाथ, पैर और आंखें भला कैसे हो सकती हैं? हो सकती हैं मोहन, हो सकती हैं, क्योंकि मैं एक जादुई अनानास हूं और मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूं। मैं जानता हूं कि तुम इस समय बहुत परेशानी में हो। तुम मुझे अपने घर लेकर चलो।
मोहन जादुई अनानास को अपने घर लेकर जाता है और अपनी पत्नी शारदा को जादुई अनानास के बारे में बताता है।
मोहन, मैं जानता हूं कि जब से तुम्हारा खेत तुमसे छिन गया है तब से तुम बहुत परेशानी में हो। मैं तुम्हें तुम्हारा खेत छुड़वाने के लिए पैसे दूंगा। तुम उन्हें जाकर सेठ जी को दे देना। उसके बाद तुम्हारा खेत तुम्हें फिर से वापस मिल जाएगा।
जादुई अनानास अपने हाथों को हवा में घुमाता है और उसके सामने एक लकड़ी का बक्सा आ जाता है।
मोहन, इस बक्से में बहुत सारे पैसे हैं। तुम इन पैसों को सेठ जी के पास ले जाकर अपना कर्जा चुका दो।
मोहन सेठ जी के पास जाकर कर्जे के पैसे चुका देता है और उसका खेत उसे वापस मिल जाता है। अपना खेत वापस मिलते ही मोहन जादुई अनानास का बहुत बहुत धन्यवाद करता है। तभी अनानास उससे कहता है,
मोहन, तुम एक भले आदमी हो, इसीलिए मैंने तुम्हारी मदद की। तुम हमेशा इसी तरह एक भले इंसान बनकर रहना। मैं हमेशा तुम्हारी मदद के लिए तुम्हारे साथ रहूंगा। जब भी तुम्हें अपनी जिंदगी में कोई परेशानी हो तो बस एक बार मुझे याद कर लेना, मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगा। अब मुझे चलना होगा।
इतना कहकर जादुई अनानास वहां से गायब हो जाता है। उसके वहां से गायब होते ही मोहन का पुराना घर एक नए घर में बदल जाता है और उसके पास ढेर सारे पैसे भी आ जाते हैं। उस दिन से वो फिर से अपने खेत में मेहनत करने लगता है। उसकी मेहनत से उसका खेत फिर से लहलहा उठता है। उसके पास फिर कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। उस दिन के बाद वो अपने खेत में खूब मेहनत करता है और अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहने लगता है।
भीमा के पास बहुत सारी मुर्गियां थी और भीमा अपने घर परिवार को चलाने के लिए मुर्गियों के अंडे को साइकिल पर रखकर जगह-जगह जाकर बेचा करता था।
अंडे ले लो अंडे, भीमा के देसी अंडे ले लो। आओ आओ भाइयों, जल्दी आओ, जो देरी करेगा वो पछताएगा।
उसी गांव में भीमा का दोस्त मोहन भी रहता था। वो भी अंडे बेचा करता था, लेकिन लोग ज्यादातर भीमा के अंडे खरीदा करते थे। ऐसे ही एक दिन गांव में लोग भीमा की साइकिल रोककर उससे खूब सारे अंडे खरीद रहे थे, तो वहीं मोहन चुपचाप खड़ा ये सब देख रहा था। गांव के किसी भी आदमी ने मोहन से अंडे नहीं लिए। मोहन उदास होकर अपने घर चला जाता है। उसे ऐसे उदास देखकर मोहन की पत्नी आरती कहती है, क्या हुआ है आपको? आप उदास नजर आ रहे हैं, सब ठीक तो है ना? आज फिर आपकी बिक्री नहीं हुई क्या?
अरे नहीं आरती, पता नहीं हमेशा मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, बल्कि भीमा और मैं दोनों एक ही काम करते हैं, उसके बावजूद उसकी ज्यादा बिक्री होती है, उसके पास ज्यादा ग्राहक आते हैं, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों होता है?
अरे जब तक ये भीमा रहेगा ना, तब तक कोई ग्राहक आपके पास नहीं आने वाला। अरे ना जाने ऐसा कौन सा काला जादू किया है इसने ग्राहकों के ऊपर, जो सारे ग्राहक सिर्फ और सिर्फ इसी के पास जाते हैं।
आरती, जादू टोने का तो पता नहीं, लेकिन बिक्री ना होने की वजह से हमारी स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती जा रही है।
अरे ये सब कुछ उस भीमा की वजह से है। ना जाने अपने अंडों में ऐसा क्या मिलाता है जो ये लोगों को सिर्फ और सिर्फ उसी के अंडे पसंद आते हैं। अरे बल्कि पूरे गांव में अंडे का दाम पाँच रुपए चल रहा है, उसके बावजूद लोग उससे ही क्यों लेते हैं?
अरे मुझे उसकी कमाई से कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो चाहता हूं वो दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करे, लेकिन अपने बारे में सोचना कोई गलत बात नहीं है आरती।
अरे मैं तो कहती हूँ एक दिन इसकी साइकिल को धक्का मार देना, ताकि इसकी साइकिल पर रखे हुए सारे अंडे नीचे गिरकर टूट जाए।
अरे तुम कैसी बातें करती हो, आज अगर मैं भीमा के साथ बुरा करूंगा तो कल मेरे साथ भी तो बुरा ही होगा ना।
आरती अपने पति को भीमा के खिलाफ भड़काना शुरू कर देती है, लेकिन मोहन अपनी पत्नी की बात को नजरअंदाज कर देता है। तो वहीं भीमा खुशी-खुशी अपनी सारी कमाई अपनी पत्नी ज्योति को देते हुए कहता है,
अरे ज्योति, कहाँ हो तुम? जल्दी आओ। ये
आ गई बाबा, क्या हुआ? क्यों चिल्ला रहे हो आप?
अरे ज्योति, ये देखो, भगवान की कृपा से आज फिर से मेरी अच्छी कमाई हुई है। ये सारे पैसे ले जाके संदूक में रख दो, जितना जरूरत हो उतना ही खर्च करना।
अरे, ये तो बहुत अच्छी बात है। बस ऐसे ही भगवान मेरे पूरे परिवार पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे और आप ऐसे ही दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करो, धीरे धीरे हमारे सारे सपने पूरे हो जाए।
हाँ ज्योति, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, एक दिन सब कुछ होगा। और हाँ, मैं तो कहता हूँ कि तुम अपने लिए एक सोने का मंगलसूत्र बनवा लो। मैंने आज तक तुम्हें कभी कुछ नहीं दिया है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी इस बार की कमाई से तुम अपने लिए एक सोने का मंगलसूत्र बनवा लो।
अरे नहीं नहीं, अभी इन चीजों की कोई जरूरत नहीं है। जिस दिन हमारा घर बनने का सपना पूरा हो जाएगा और हमारा बिजनेस अच्छे से चलने लग जाएगा, उसके बाद मैं अपने लिए जरूर कुछ ना कुछ बनाऊंगी।
चलो ये भी सही है। अच्छा, आप मेरे लिए जल्दी से खाना लगा दो, बहुत भूख लग रही है।
ऐसे ही समय का पहिया तेजी से आगे बढ़ता है। तो वहीं भीमा की ज्यादा बिक्री की वजह से मोहन की थोड़ी बहुत ही कमाई हो पाती थी। ऐसे ही एक दिन भीमा मोहन के पास जाता है और कहता है,
अरे भाई मोहन, मैं तुम्हें ही ढूंढ रहा था। वो कल मैं अपने घर में एक छोटी सी पूजा करवा रहा हूँ, इसीलिए मैं तुम्हें न्योता दे रहा हूँ, तो तुम और भाभी समय से आ जाना। अरे कैसी पूजा भीमा? अरे मोहन भाई, दरअसल मैं अपने लिए एक मुर्गी का फार्म खरीद रहा हूँ, इसीलिए इस खुशी में मैं अपने घर पर एक पूजा करवा रहा हूँ। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। भगवान करे तुम ऐसी ही तरक्की करो। चलो ठीक है, कल मैं और मेरी पत्नी हम दोनों समय से आ जाएंगे।
मोहन भीमा की खुशी में खुश हो जाता है और घर आके अपने पत्नी को इस बारे में बताता है। तभी आरती कहती है, अरे कैसी बातें कर रहे हैं आप? हम उसकी खुशी में क्यों खुश हुए? उसकी वजह से ही तो लोग हमारे अंडे नहीं खरीदते और आप है कि।
अरे आरती, हमारी बिक्री नहीं होती या फिर ग्राहक हमसे अंडे लेते ही नहीं, तो इसमें भीमा की क्या गलती है? भीमा ने किसी को मना थोड़े ही ना किया हुआ है। और वैसे भी दूसरों की खुशी में हमेशा खुश होना चाहिए।
ठीक है, आपको तो कभी समझ में ही नहीं आएगा। अगर आप चाहते हैं कि हम उनकी खुशी में शामिल हो तो यही सही। ऐसे ही अगले दिन मोहन और आरती दोनों भीमा के मुर्गी फार्म में जाते हैं, जहां भीमा एक छोटी सी पूजा करवा रहा था। आरती मन ही मन भीमा की तरक्की देखकर जल भून रही थी। इसकी मुर्गी फार्म देखकर तो मुझे गुस्सा आ रहा है। दिल तो कर रहा है कि इसकी फार्म में आग लगा दूं।
हम्म, वैसे आइडिया बुरा नहीं है। क्यों ना आज मैं इसके फार्म में आग लगा ही दूं, ना रहेगी फार्म ना होगी तरक्की। आज इस भीमा को पूरी तरह से बर्बाद कर दूंगी। मौका देखकर आरती फार्म में जाती है और भीमा के फार्म में आग लगा देती है, जिससे भीमा की पूरी मुर्गी फार्म जल जाती है और साथ में सारी मुर्गी और अंडों का भी नुकसान हो जाता है। तो वही आग लगने से वहां अफरा तफरी मच जाती है। जैसे तैसे लोग फार्म में लगी आग बुझा देते हैं। तो वहीं ज्योति और भीमा का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है।
हे भगवान, आखिर मैंने कौन सा पाप किया था जो आज मुझे इतना बुरा दिन देखने को मिला? सालों साल की मेहनत आज एकदम से मिट्टी में मिल गई। प्रभु, मैं तो कहीं का नहीं रहा।
संभालिए अपने आप को। आज अगर भगवान ने हमें जख्म दिए हैं तो इस जख्मों को भगवान ही भरेंगे। आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। जो हुआ है आज नहीं तो कल भगवान हमें इससे जरूर निकालेंगे।
हाँ भीमा, अब होने को तो कोई नहीं बदल सकता ना। खुद पर हौसला रखो। मैं जानता हूं कि तुम्हारे ऊपर क्या बीत रही है। बरसों की मेहनत एकदम से खत्म हो गई है। बाकी तुमने जो खोया है वो तुम फिर से कमा लोगे, लेकिन अभी हौसला रखो।
ऐसे ही अब भीमा कुछ समय तक अंडे बेचना बंद कर देता है, तो वहीं लोग अब मोहन से अंडे लेना शुरू कर देते हैं। धीरे धीरे मोहन की अच्छी कमाई होने लगी, तो वहीं बेचारा भीमा इस सदमे से बाहर ही नहीं आ पा रहा था। देखिए, मैं जानती हूँ कि जो कुछ हुआ है उसे भूल पाना आसान नहीं है, लेकिन धीरे धीरे स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। कुछ तो करना ही पड़ेगा ना।
ज्योति, मेरा सब कुछ बर्बाद हो चुका है। मेरे ग्राहक भी टूट चुके हैं। साथ ही मैंने जो सालों साल अपनी कमाई का पैसा बचा कर रखा था वो एकदम से मिट्टी में मिल गया।
देखो, पुरानी बातों को याद करके कुछ नहीं होगा। मैं तो कहती हूँ कि आज हम दोनों अपने खेत में चलते हैं। काफी समय से हम खेत में घूमने नहीं गए और घर में रह रहकर दिन भर आप वही पुरानी बातें सोचते रहते हैं। ज्योति भीमा को अपने खेत में ले जाती है। जैसे ही वो दोनों पति पत्नी खेत में जाते हैं, वो देखते हैं कि खेत में छोटे छोटे पौधे लगे हुए हैं और उन पौधों में अंडों की उपज हो रखी है।
अरे ज्योति, ये देखो, ये कैसे पौधे हैं? इसमें तो अंडे लगे हुए हैं। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा ना?
अरे नहीं नहीं, आप कोई सपना नहीं देख रहे, बल्कि ये हकीकत है। अरे हमारे खेत में तो अंडों की खेती हो रखी है। ये चमत्कार कैसे हुआ है? भला अंडों की भी कोई खेती होती है क्या? तभी उन अंडों में से आवाज़ आती है।
अरे अरे भाई, घबराते क्यों हो? डरो नहीं, हम सब जादुई अंडे हैं और यहाँ हमें तुम्हारी मदद करने के लिए भेजा गया है। तुमने पिछले कुछ महीनों में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना किया है, इसीलिए भगवान ने हमें यहाँ तुम्हारी मदद करने के लिए भेजा है।
अच्छा, तो मतलब भगवान ने साक्षात अंडों के रूप में हमारी मदद करने के लिए एक दूत भेजा है। देखा, मैंने कहा था ना कि आज अगर हमारा बुरा दिन चल रहा है तो कल हमारे अच्छे दिन भी आएँगे।
हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रही हो।
जादुई अंडों की खेती से दोनों पति पत्नी बहुत खुश थे। देखते ही देखते दोनों जादुई अंडों की मदद से अपने लिए दो तीन नई फार्म खोल लेते हैं। अब भीमा शहर शहर जाकर अंडों की सप्लाई किया करता। धीरे धीरे दोनों पति पत्नी तरक्की की ओर फिर से निकल पड़ते हैं। उनकी तरक्की देखकर आरती को फिर से जलन होने लगती है। जब आरती को अंडों की खेती के बारे में पता चलता है तो वो सोच में पड़ जाती है। अरे ये क्या, अंडों की खेती? जरूर दाल में कुछ काला है। मुझे इस बार फिर से खुद जाकर ही पता लगाना पड़ेगा, क्योंकि मेरा पति तो एक नंबर का निठल्ला है, उसके बस की तो कुछ है नहीं। आरती अपने आप में ये सारी बातें बड़बड़ा रही थी तो वही मोहन आरती को ऐसा बोलते हुए सुन लेता है। वो अपनी पत्नी पर नजर रखना शुरू कर देता है। रात में आरती चुपके से भीमा के खेत में जाती है और खेत में सभी अंडों को नष्ट करने की कोशिश करती है। तभी वहां पर मोहन आ जाता है।
तुम्हें शर्म नहीं आती क्या ये सब करते हुए? अरे किसी इंसान को बर्बाद करके तुम्हें क्या मिलेगा? शर्म आती है मुझे तुम्हें अपनी पत्नी कहते हुए।
देखो, तुम यहाँ से चले जाओ, मैं यहाँ जो करने आई हूँ वो मैं करके रहूंगी।
देखो, अभी भी वक्त है, चुपचाप यहां से घर चली जाओ। किसी के बने बनाए घर को बिगाड़ना अच्छी बात नहीं।
देखो, मेरा दिमाग खराब मत करो। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी थी जिस दिन हमारी शादी हो गई। अरे ऐसा सत्यवादी पति मिलने से अच्छा है कि मैं किसी चोर उचक्के से शादी कर लेती। मोहन आरती को बहुत रोक रहा था, लेकिन वो उसकी बात नहीं मान रही थी। आरती डंडा उठाकर खेत में सभी अंडों को तोड़ने जा ही रही थी कि तभी वो जादुई अंडे आरती को एक अंडा बना देते हैं। ये देख मोहन जोर जोर से चिल्लाने लगता है। तभी वहां पर भीमा और ज्योति भी आ जाते हैं। मोहन उन दोनों को सारी बातें बताता है, जिसके बाद भी भीमा जादुई अंडों से कहता है,
हे जादुई अंडे, भगवान के लिए मोहन की पत्नी को ठीक कर दो। हर इंसान को सुधरने का एक मौका तो देना ही चाहिए। भगवान के लिए उसे ठीक कर दो और उसे एक और मौका दो।
भीमा के इतना कहते ही वे जादुई अंडे आरती को ठीक कर देते हैं, जिसके बाद आरती उन सबसे माफी मांगती।